क्या आपको पता है कि बंगाल पर राज करने वाले अफ़्रीकी राजा कौन थे? 13वीं शताब्दी में बंगाल दिल्ली सल्तनत के कब्जे में था, लेकिन 1352 में जब शम्स अल दीन इलियास ने बंगाल डायनेस्टी की स्थापना की तो उसने इथियोपिया और पूर्वी अफ्रीका से लाए गए गुलामों को बड़ी संख्या में सैनिकों के रूप में भर्ती करने के साथ ही साथ कुछ अफ्रीकियों को कोर्ट मजिस्ट्रेट बनाया और कुछ को टोल टैक्स कलेक्शन और कानून लागू करवाने जैसे महत्वपूर्ण काम दिए। इन कामों को संभालने की वजह से धीरे धीरे अफ्रीकियों की राजनीतिक ताकत बढ़ने लगी और आखिरकार 1487 में बराक शहजादा ने बंगाल में Habshi Dynasty की स्थापना की। इस अफ्रीकी वंश का सबसे महत्वपूर्ण शासक सैफ अल-दीन फिरोज था, जिसने कई सारे धार्मिक और सेक्युलर इमारतें बनवाई। उसके द्वारा गौर में बनाई गई Firuz Minar, जो कि कुतुब मीनार की तरह दिखती है, आज भी सही सलामत खड़ी है। इस वंश में कुल 4 राजा हुए और 1493 में सैयद हुसैन के सत्ता पर कब्जा कर लेने के बाद इस वंश का राज खत्म हो गया।